कोरोना काल में प्रदेश के उद्योगों को राहत देने के लिए मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने एससीएस उद्योग डॉक्टर सुबोध अग्रवाल की अध्यक्षता में टास्क फोर्स का गठन किया। इस फोर्स ने प्रदेश के उद्योगों को 700 करोड़ के पैकेज का देने का प्रस्ताव सरकार को दिया है। इस वक्त यह पैकेज प्रदेश के उद्योगों के लिए संजीवनी का काम करेगा। प्रदेश के औद्योगिक संगठनों ने इसका दिल खोलकर स्वागत किया है। इस पैकेज के प्रावधानों पर हमारे संवाददाता बीके शर्मा ने federation of Rajasthan trade and industry के प्रेसिडेंट सुरेश अग्रवाल से खास बातचीत की।
कोरोना काल में उद्योग और व्यापार बुरी तरह से प्रभावित है। ऐसे में मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने Rajasthan में उद्योगों को संबल देने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया। इस टास्क फोर्स ने अपनी रिपोर्ट पेश कर दी है और इसमें 700 करोड़ रुपए का पैकेज उद्योगों को देने का सिफारिश की गई है। इस पर और बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं फोर्टी के प्रेसिडेंट सुरेश अग्रवाल, इनसे बात करते हैं। सुरेश जी, ऐसे वक्त में 700 करोड़ का पैकेज यदि राज्य सरकार से मिलता है तो ये कितनी बड़ी राहत होगी?
बहुत अच्छी एक सरकार के द्वारा पहल की गई है और ये एक अच्छी घोषणा है। सरकार ने तत्काल प्रभाव से एक टास्क फोर्स का गठन किया और टास्क फोर्स ने बहुत जल्दी व्यापारियों से मिलके, व्यापारियों की बात को सुन के सरकार को 700 करोड़ रुपए का एक प्रपोजल भेजा, जिसमें आज की तारीख में जो बहुत ज़्यादा कठिनाई में दो तीन ट्रेड चल रहे थे, जिसमें खास पर्यटक था, क्योंकि होटल व्यवसाय बिल्कुल जीरो की पोजीशन में है और साथ में टेक्सटाइल है, क्योंकि Rajasthan एक टेक्सटाइल का बहुत बड़ा हब है, तो टेक्सटाइल उद्योग भी बहुत बड़ी तकलीफ में था। इन दोनों के लिए इसमें खास ध्यान रखा गया है, तो इसके लिए सरकार का एक ये सराहनीय कदम है। और साथ के साथ सरकार ने जो व्यापार और उद्योग पूरे Rajasthan की बहुत बड़ी डिमांड थी बिजली के फिक्स चार्जेस ख़त्म करने के लिए, उसका भी इसमें पूरा ध्यान रखा है कि बिजली के फिक्स चार्जेस ख़त्म किए जाएं और साथ ही साथ जो भी एक्चुअल चार्जेस है, एक्चुअल जो कंजम्पशन है बिजली की, उस पर पैसा लिया जाए। तो मैं तो ये सरकार की एक अच्छा कदम और एक सराहनीय कदम और व्यापार उद्योग को संजीवनी देने वाला कदम मानूंगा कि सरकार ने संजीवनी देने का काम किया है।
इससे पहले केंद्र सरकार ने भी पैकेज अनाउंस किया था, उसका कितना फायदा मिला उद्योग को?
इससे पहले जो केंद्र सरकार ने जो घोषणाएं की थी उसका बहुत बड़ा फायदा तो हम नहीं कह सकते, पर फिर भी जिस छोटे व्यापारी उद्योगपति को कहीं लोन नहीं मिल पा रहा था उसकी वजह से लोन मिलना आसान हुआ है। और लोन मिलने के बाद कुछ व्यापार इस कठिनाई के दौर में कोविड की वजह से कहीं बंद होने की कगार में थे, तो उनको भी संजीवनी किसी न किसी तरह से मिली है और वो बंद नहीं होके कहीं ना कहीं काम चला पाएंगे और काम चल पाएगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ।
आपका या फोर्टी का मुहिम है, आप लोकल को ग्लोबल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन चाइना के ऊपर जो खासतौर से रॉ मटेरियल की डिपेंडेंसी है इंपोर्ट की, आप किस तरह से उसका विकल्प तैयार करेंगे?
सबसे पहले तो ज़रूरी है कि हमारे को ये देखना कि क्या-क्या प्रोडक्ट चाइना से आता है, चाइना से जो प्रोडक्ट आता है उसमें क्या-क्या रॉ मटेरियल लगता है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास और स्टेट गवर्नमेंट के पास ऐसी सारी सूचनाएँ हैं, सारी चीज़ें हैं कि क्या-क्या प्रोडक्ट आता है और उसका रॉ मटेरियल आता कहाँ से है। मैं समझता हूँ कि बहुत सारा माइनिंग का रॉ मटेरियल है, केमिकल है जो अफ्रीकन माइन से निकलता है, ऑस्ट्रेलिया से या दूसरी जगह से निकलता है। वो हमारे को सबसे पहले प्रक्योर करना ज़रूरी है। उसको प्रक्योर करके और उसको इस रूप में लाना ज़रूरी है कि उसको हम दूसरी इंडस्ट्रियों को दे पाएँ। अगर हम उसमें कामयाब हो जाते हैं और उसके हम भी कोशिश करेंगे, सरकार अपनी कोशिश कर रही है, फोर्टी के लेवल पे भी हम अपनी कोशिश करेंगे। फोर्टी ने एक नारा भी दिया है, लोकल को बनाओ ग्लोबल, चीनी कम। तो मैं ये समझता हूँ कि एक अच्छी चीज़ है कि सर, सर, केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों इसमें सार्थक प्रयास अपनी तरफ से कर रही है। अगर हम उन चीज़ों को लाके और हिंदुस्तान में उन सब चीज़ों को अगर हम आगे वाले रूप में ला पाते हैं तो हम सिर्फ यही नहीं कि हम अपना आयात कम कर पाएंगे, उसके साथ साथ हम अपना एक्सपोर्ट भी बढ़ा पाएंगे। आज जैसे मेडिकल है, मेडिकल का मैक्सिमम रॉ मटेरियल चाइना से आता है, तो चाइनीज इंडस्ट्री चाइना की कोई धरती से नहीं है, वो आ रहा है मैक्सिमम कहीं ना कहीं दूसरे कंट्री से। तो हम डायरेक्ट वहां तक पहुंचे और उसको लाके इस प्रोसेस में करके उसको यहाँ की इंडस्ट्रियों को दे पाएं, ऐसी व्यवस्था गवर्नमेंट को अपने प्रयासों से करनी पड़ेगी। और फोर्टी लोगों को ये बतलाने का काम करेगी कौन सा कौन सा प्रोडक्ट यहाँ पे हमारे को चाहिए, ताकि लोग उस इंडस्ट्री की तरफ जाएं और इंडस्ट्रियां लगाएं।
तो राज्य सरकार के 700 करोड़ के पैकेज का फोर्टी प्रेसिडेंट सुरेश अग्रवाल ने स्वागत किया है। साथ ही फोर्टी ने प्रदेश में लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए खास मुहिम की शुरुआत की है। कैमरामैन सुनील कुमार के साथ बीके शर्मा, A1TV।